DAX used 6428 blocks to build a castle. तो DAX ने 6428 blocks का इस्तमाल किया है एक castle यानि की एक महल बनाने के लिए. Round the number of blocks to the nearest hundred. तो हमें इस number of blocks को nearest hundred में round करना है. तो पहले तो मैं अपनी pen निकाल लेती हूँ. तो DAX ने इस्तमाल किये है 6428 blocks और हमें इस number को round करना है nearest hundred में. तो हमारे hundred की place है ये जिस पे हमारा four रखा हुआ है. तो पहले तो मैं इन places को लिख लेती हूँ. ये हमारे ones की place है, ये है tens की place, hundreds की place और ये है thousands की place. तो इस number को nearest hundred में round करने के लिए हमें hundred की place के ठीक right वाले place में जो digit है उसे देखना होता है. और इसके ठीक right वाला digit ये है two के बराबर. तो अगर इस वाली place में जो digit है, अगर ये छोटा होता है five से, if this is less than five, तो हम अपने number को round down करते हैं. तो हमें यहाँ इस number को round down करना होगा. तो इसे round down करने का मतलब है कि हमें hundred का वो multiple चाहिए, जो कि इस number के सबसे पास हो और इस से छोटा हो. तो वो number होगा 6400 के बराबर. तो हम कह सकते हैं कि अगर हम number of blocks को round down करते हैं, तो DAX ने कुल 6400 blocks का इस्तिमाल किया. अगला question करते हैं. An ice cream shop has a sign in their window that says, we sell 12,000 scoops per month. तो एक ice cream के दुकान पर उनकी जो खिड़की है उस पे एक sign है, जिस पे उन्होंने लिखा हुआ है कि वो लोग 12,000 ice cream के scoops हर महीने बेचते हैं. The number of scoops has been rounded और उन्होंने ये जो number लिखा है scoops का, ये उन्होंने round करके लिखा हुआ है. तो हमें पता लगाना है कि उन्होंने कुल कितने scoop ice cream बेची होगी अगर उन्होंने nearest thousand में round कर दिया है total number of scoops को. तो हमारा पहला option है 10,999, तो इसे या तो हम round up कर सकते हैं 11,000 में, या तो इसे हम round down कर सकते हैं 10,000 में. तो हमें यहां इसके thousand की place को round करना है, इसलिए हम इसके ठीक right वाले digit को देखेंगे, और ठीक right में हमारे पास है 9, और जब भी ये digit 5 या 5 से बड़ा होता है, तो हम round up करते हैं. यानि कि ये number जब round होगा, तो हमें 11,000 मिलेगा, तो ये तो हमारा answer नहीं हो सकता, तो हमारा दूसरो option है 12,111, तो अगर हम इसे round up करेंगे, तो यहां ये round up होके हो जाएगा 13,000 के बराबर, और अगर हम इसे round down करते हैं, तो ये होगा 12,000 के बराबर, तो अगर हमें इसे round कर right वाले digit, यानि कि 1 को देखना होगा, और क्योंकि ये 5 से छोटा है, हमारा ये number, ये round down हो जाएगा, तो हमारा option भी, ये हमारा answer होना चाहिए, क्योंकि हमें 12,000 ही round number तो चाहिए था, यहां पर ये 12,000 है, इसी तरीके से आखर में हमारे पास है 11,589, तो इसे या तो हम round up कर स हमें इसके thousand के place के right वाले digit, यानि कि 5 को देखना होगा, और अगर ये वाला digit 5 या 5 से बढ़ा होता है, तो हम round up करते हैं, तो अगर हम इसे round करेंगे, तो हमें मिलेगा 12,000, और ये भी हमारा answer हो सकता है यहां पर, तो चलिए अब इसे check कर लेते हैं, और एक आखरी सवाल और करते हैं, तो पहले तो मैं इस सवाल का थोड़ा size बढ़ा लेती हूँ, ठीक है, a recycling truck picks up 4535 kg of cardboard from a grocery store, तो एक recycling वाला truck है, और वो 4535 kg का cardboard एक किराने की दुकान से उठाता है, round the weight of the cardboard to the nearest hundred, और हमें इस के weight को, इस cardboard के weight को nearest hundred में round करना है, तो पहले पेन निकालते हैं, और total weight हमें दे रखा है cardboard का 4535, और इसे round करना है हमें hundreds में, तो इसके hundred की place पे है five, और इसे round करने के लिए हम hundred के right वाले digit को देखेंगे, तो इसके right में हमारे पास है three, और जब भी भी ये वाला digit, ये five से छोटा होता है, तो हम हमेशा round down कर देते हैं, तो हमारा ये number हो जाना चाहिए round down, और इसे round down करने पे हमें मिलेगा 4500, हम कह सकते हैं कि हमारा ये number, ये hundred के इस multiple के सबसे ज़ादा पास में है, जो कि इससे छोटा है, तो हमारा ये number round होने पे 4500 के बराबर हो जाता है, यहाँ पर मैं अपन आंसर लिख देती हूँ, इसे चेक करेंगे और एक सवाल मुझे और दिख रहा है, मुझे लगा था तीन सवाल ही होंगे, एक और कर लेते हैं बस तो एक पाइलिट है प्लेन का और वो अपने पैसेंजर को round करके बताता है कि वो लोग कितनी उचाए पे पहुचे हैं, और वो लोग अभी 36000 फीट की उचाए पे हैं तो हमारे पास यहाँ पर कुछ उचाएं दे रखी हैं और हमें बता लगाना है कि कौन सी उचाए अगर हम इनमें से round करते तो वो 36000 फीट के बराबर होती, यानि कि अभी वो जो प्लेन है वो असल में कितनी उचाए पे है, तो हमारा पहला option है 36400, तो अगर मैं बात करती 36400 की, तो इसे या तो हम round up कर सकते हैं 37000 में, या हम इसे round down कर सकते हैं 36000 में, और इसे nearest thousand में round करने के लिए, हमें इसके thousand की place के right वाले digit को देखना होगा, और ये digit क्योंकि ये 5 से छोटा है, हमारा ये number round down होगा, और round down होके ये 36000 के बराबर होगा, तो ये हमारा option हो सकता है, हो सकता है कि असल में वो plane 36400 पे हो और पाइलिट ने उन्हें 36000 feet round करके बताया हो, हमारा दूसरा option है 35800, तो इसे अगर हम round up करेंगे, तो हमें मिलेगा 36000, और अगर हम इसे round down करेंगे, तो हमें मिलेगा 35000, तो इसे round करने के लिए nearest thousand में, हमें thousand वाली place के right वाले digit यानि की 8 को देखना होगा, और क्योंकि ये 5 से बड़ा है, इसलिए इसे हम round up कर देंगे, और round up होके ये हो जाता है 36000 के बराबर, और ये भी हमारा answer हो सकता है, हो सकता है कि वो plane इस उचाई पे हो, और हमारा तीसरा option है 36700 के बराबर, तो अगर हम round करेंगे, तो हमें मिलेगा 36000, और thousand की place के right वाला digit है 7, जो की 5 से बड़ा है, इसलिए हमारा ये number round up होके 37000 हो जाएगा, और हमें 37000 तो चाहिए नहीं, तो C हमारा option नहीं होना चाहिए, यहाँ पर ये दोनों सही होने चाहिए, चलिए से भी चेक कर लेते हैं, और ये हमने स भी सवाल कर लिए हैं,